नमस्कार दोस्तों, तो चलिए ऐसकी खिलास में बात करते हैं हम लूग, एक बहुती मात्पूर टॉपिक पर बात करने वाले हैं COVID-19 के दौरान गैर संचारी रोगों के उपचार की चनोतियां, इसी से सम्बंदित ये आपका आइटी का लिखा गया है तो सबसे पहले तो आप याद रखिए गैर संचारी रोग, वो रोग होते हैं, जो एक ब्यक्ति से दूसरे ब्यक्ति में नहीं फ्यलते हैं इसमें आप जैसे ले सकते हैं, कैंसर हो गया, मदूमे हो गया, हिदय रोग हो गया, संचारी रोग इसके विपरीत होते हैं संचारी रोग वे रोग होते हैं जो तेजी से संखमण करते हैं तता एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में तुरान्त मतलब जल्दी फैल जाते हैं जैसे आप Malaria, Typhi, चेचक, Influenza, चेचक आप ले, देखते हैं कि कि अगर किसी को कैंसर है, तो आप उसके पास जा रहे हैं, तो आप में लग जाएं, ऐसा नहीं है, लेकिन चेचक में अगर उसके पास आप जाते हैं, तो आपको होने की चंस बने रहते हैं हाली में WHO द्वारा किये गए एक सरवेक्षट के अंसार, COVID-19 यान की कोरोना वायरस के महामारी किस्ट सुरू होने के बास से, गैर संचारी रोगों के लिए रोग थाम और उपचार सेवाएं, गंभी रोग से बादित हो गई, बहुत से लोग जिने कैंसर है दैरोग और मधू जैसी बीमारियों के लाज की आवज सकता है, भी इस से संबंदित स्वास्त सेवाओं का लाग नहीं ले बार रहे हैं, एक बात आपको बता दें, पहले डबलू हो क्या है, इस विस्ट्र वर्ल्ड हेल्थ और्गनाईजेशन है, विस्ट्र स्वास्त संगठन, और आपने द संगठन हैं, उन सब के बारे में लोग विस्तार से पढ़ चुके हैं, तो माधूंट संगठनों के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट सूची है, उसमें सभी संगठन मिल जाएंगी, तो आपने जब से देखा कि COVID-19 का महामारी आई हुए, तब से और आपने बीमारियों के लि जांदा सोविधा भी निंदी जा रही है, और जो इससे पीड़े थे, उनके लिए सेवाओं का लाप भी नहीं मिल पा रहा है, पिछले महीने 155 देशों में किये गए सर्वे में, सयुक्तराष्ट की स्वास्त एजनसी को एक चिंताजनक समस्या के बारे में पता चला है, य इन में से कई लोग COVID-19 विमारी से जांदा से भी जांदा खतरी में, सर्वे के मताविक कई देशों में स्वास्त सिवाय आजएक रूप से या पूल इतरे से बादित हो गई है, आप समस्कते हैं कैंसर का फीड ठीक है, आपकी पूरोना वायरस में जान जाने के बहुत कम च जाती है, और कम है इसका रेसियो है, लेकिन आप समझ सकते हैं कि इसमें कैंसर है किसी को, तो उसके मरने के चांस अधिक होते हैं, लेकिन फिर भी उसे इलाज की सुद्धा नहीं हो पा रही है, और सबसे बड़ी तो प्रोप्लम है आप ग्रामीड शेत में रहते हैं, और आ कई बोलते थे कि वो ई-medical सुद्धा, मतलब online medical, देखिए भाई, इतना सकसे नहीं हुआ है भारत भी, कि इस तरह की सुद्धा हैं हो जाएं, अन्न देशों में हो सकता है कि इस तरह की सुद्धा उपलद हो जाएं, लेकिन हमारे यहां भी बहुत बीच हैं, सर्वे में साम दाप रक्त यानि कुछ रक्त दाप की इलाज के लिए, 49-30 मदूमे और मदूमे से संब्धित रोगों के उप्चार के लिए, 42-30 कैंसर के इलाज के लिए, 31-31 हिदय संब्धि आपाद इस्तितियों के लिए दी जाने वाली सेवाएं आंसिक या पूरी तरह से बाधित यान की रोग दी गई हैं, सेवाओं को बंद करने या कम करने के लिए सबसे आम कारण कोरोना महावारी थी, क्योंकि इसी के कारण नियोजित अप्चारों को रद्ध करना पड़ा, और सार्विजिनिक परिवान की उपलब्दता में कमी आई, और साथ ही करवचारियों की कमी का का भी सामना करना पड़ा, क्योंकि स्वास्त का करताओं को COVID-19 के उप्चार निर्दिर्च कर दिया गया है, समझ रहे हैं, आन्य प्रमुख छेत्रों में भी पैडाम लगभग समाने, जैसे तपेदे के उप्चार में मा और बच्चे दोनों का स्वास्त देखा जाता है, क् लेकि इसका प्रभाव दोनों पर हो सकता है, परन्तु आप महामारी के पड़ाम स्वारू, दोनों में मित्ती उधर की विध्धी देखी जा रही है, इसमें कोई सक नहीं, आप समझे रहे हैं कि जब आपके पास साधन नहीं है, ठीक है, आप सक्सजू, मैं सब की बात नही पड़ती है लेकि ट्रेन की आप इस्तिती देखते हैं, अभी भी बंद है आपकी ट्रेन, तो समझ रहे हैं हैं हाँ हालत, अगर इसमें बैस्विक इस्तिती की बात करें हम लोग, तो गैर संचारी रोगों के कारण पितेग वर्स, 41 मिलियन लोग मलते हैं, कितमे 41 मिलियन ल बरावर 10 लाग होते हैं, जो बैस्विक इस्तर पर सभी मौतों के 71 वितीसत के बरावर हैं, पितेग बर्स 30 से 59 वर्स की आई पिवीच 15 मिलियन लोग NCD के NCD से मर जाते हैं, इन में से 85 से अधिक 85 वितीसत से अधिक समय से पहली मौत और कम और मध्यम आये वाले देशों में होती है, रेपोर्ट के अनुसार 5 देशों में से एक में स्वास्त सेवाओं को बंद करने का एक मुख कारण दवाओं और डाइगनो इस्टिक्स और अन्य तकनीकों की कमी थी, आप इत्यासित रोप से देखा जाए, तो पितीत होता है कि एक देश में NCD के उप्चार और को हमारी उप्चार है, दुद्धी जाने वाली सेवाओं में ब्योधान के बीच सह संबंद है, अधिक तर देशों में कोरूना वाइरस के बढ़ते, बढ़ने के कारण गयर संचारी रोगों क्या, गयर संचारी रोगों से संबंदी सेवाएं, तेही से बादित होई है, हाला कि वेस्विक इस तर पर दो तिहाई देशों ने बताया कि उन्होंने NCD सेवाओं को अंतरक्ष्टिये, को अपने राष्टिये, COVID-19 की तेवारियों और विदिक्रिया, यह उजनाओं, प्रिप्रेशन, एंड रिस्पॉन्स, पिलान में भी सामिल किया है, NCD का मतलब याद रखिए, यही गयर संचारी रोग होता है, तो आप समझें कि क्या होता है, पताया नचली, ठीकर, इसमें उच्च आये वाले देशों से, बहत्तर पितिशत की तुल्णा में अंडिम्न आये वाले देशों में, देशों से 32-33 सेवाएं सामिल थी, जिसमें आपने हिदय रोग के अंसर मदू में पुरानी सोसन बीबारियों को, दूर करने ही तो सेवाएं मुक्रूप से समली थी, पदंतु दंत चिकसा सेवाओं तमापुनिसित, पुनरवास गतिवधियों को सामिल नहीं किया गया था, सर्वेक्षण के पैडाम सुरूप, अब आ रिपोर्ट के अंसरा सत्तर पिदीशत देशों ने अपने राखते कोविद-19 योजना में NDC, NCD सेवाओं के प्रावधान को सामिल करने के लिए, सरकार की बजटर से अतरिक तधन आवर्णित करना सुरू करती है, 22 इस तर पर 58 पिदीशत देश अब लोगों को परावस्त अगर भारत की स्तिती की बात करें हम लोग, तो अन देशों के समान भारत में भी, कोविद-19 मामलों का बोज बढ़ने के साथ स्वास्त विवस्ताओं के पर दभाव बढ़ता जाने, भारत में गेर संचारी रोगों बाले लोगों की एक बड़ी संख्या है, जिनने नेमित नेगरानी और देखवाल की जरूरत होती है, परंतु महामारी के कारण गेर संचा कि जब से कोविद-19 आया हुगा है, कोरोना वाइरस, तो तब से आपने सुना होगा कि कहीं आपने नहीं सुना है कि कहीं हो हस्पीटल में यह भुराया, वह भुराया, क्योंकि सबका ध्यान हट चुका है अन्य बीमारियों से, और मैन आपका कोरोना वाइरस पर लग चुक कि कितनी भी खतरनाग वीमारी हो से, लेकिन उस पर ध्यान नहीं दिया लिया है, हाला कि टेली मेडिसिन एक आसा जराक बिखल्क है, जो कि प्रोदुकिकी पिलेट ओमों पर निर्वार है, परन्तु ग्रामीड और दूर दराज के छितरों के लिए स्वास्त, केबल स्वास् नहीं है, लेकिन देश भर में लोगों की आसंतोस जन, इस्तिती बास्तविक जानकारी दे रही है, कैसे बिछले तीन महीनों में डायलिसिस जसी नेमित, लाइफ सेविंग सेवाएं, रसाइनिक चिकेसा, रक्त आधान अनुपलब्द हो गएं, अधिकास निजी अस्पताल नायसिंग हॉम, नेजी कलिनिक ने अपनी OPD और अनसेवाएं बंद करती है, एक हकीगत होता है, देखिए एक दिखावा होता है, और जैसे हम लोग दिखावा की जिन्दगी जीते हैं, 90-50% लोग दिखावे की जिन्दगी जीते हैं, जिनके वाखाद एक रुपे की नहों लोग पचास रुपे लेका चलते हैं, मतलब दिखावे के लिए, आप एक बात समझी है हमें सब, कि सिक्षा, ओनलाइन सिक्षा की बात की जाएं, ओनलाइन मेडिकल की बात की जाएं, टेली मेडिसें, आपको लगता है, संभाव है आपके देश में, अधिकतर के पास तो इतनी कमियां होने के बाद और देखिए उद्दू जो भी स्वास्त चीएते हैं, इसमें जब से कोरोना वार्यस आया है, सब उजागर कर दिया है कि कितना कमी हमारे थेमें, क्या स्वास्त की पैवस्ता है, ठटैयकर, हर देश में यार्यां हमारे हम उद्दा चुनाव होता है तो क्या उटता है हिंदू-मुसलिम हिंदू-मुसलिम और यह मुद्धा इस्थानिय जो भी आपके रहते हों लेकिन कोई भी देश को लेजिए वहां स्वास्त सिक्षा और तीसरा पिसिक्षा यह तीन मुद्धे चुनाओं के बनते हैं इसलिए अभूबिक से नहीं कि सकते हैं पढ़ाई लिखाई में साक्षरता में सबसे आगे हैं और कोरोरा वाइरस पर देखिए कि उसने अच्छे से टेगल किया हुआ है मतलब अच्छे से समाना निकाला हुआ है क्योंकि वहां हम जैसे लोग नहीं हम कि हम लोग मतलब किसी एक मुद्धे पर बोड़ दे है कि आप लोग उत्तर पिदेश विहार मत्य पिदेश यहां की जंसा सतर साल से भोग रही है और मुझे लगता है कि जिन्दगी पर भोगती रहेगी हमारा नहीं जैसे हम अंदभक्ती में बोड़ दे देते हैं तो हमारा छोड़िए आने वाली हमारी प्रीडिवी इससे प सुचिए कि उनलाइन से वाएं तबनी तक चालू नहीं हो सकती है जब तक हम ब्यक्ति एलेक्ट्रोनिक मतलब साक्षर ना हो कंप्यूटर से और आप समझे कितने पिती से थमारे हैं कंप्यूटर से जानका रहोंगी मुश्किल से बैटिस जनरल ऑफ सर्जरी में पिछले मईने पिकासित एक अध्यन से पता चला है कि कोविद नाइटिन के बारे पीक सब्ता के दोरा भारत में हर अफदे 48,700 से यदिक सर्जरी रत कर दिए लगवक 60-30 कैंसर सर्जरी की योजना को इस्तिवित यानी की बंद कर रूप दि आते हैं चुक्कि अधिकास अश्पटाल बड़े सहरों में इसलिए ग्रामीट छित्रों के लोगों को अक्सर उपचार के लिए लंबी दूरी तय करनी पड़ती है निसकस तक क्या कहा जा सकता है कि गयर संचारी रोग एंटी एंसेडी से ग्रसित लोग आवस्तक उपचार ना मिलने की कारण अंडल रोगों की बिदी भी संबिदिन सील हो जाते हैं आपने सुना भी होगा कि कोरोना वायरस से मौत उसी बैक्ती की होती है जो पहले से किसी वीमारी से पीर लित हो तो वही बात की जारे हैं इनके मरने की चांस अधिक रहते हैं अताहा सरकार को स्वास्थचेद पर अधिक ध्यान देने की आवस्तवता होती है हमें स्वास्थ सिवाओं को बजबूत करने के लिए बेहतर नेमार और सिपकिल उसको उचित दिसा में क्रियान बंद्ध करने की अभूसता होती ताकि वावे समय किसी भी परिस्तिती में एंसीडी के रोक्ताम निदान और देखवाल की सेवाएं पिदान करने के लिए बेहतर तरीके उवलब्द हों याद रखिए मेरी यही इक्चा रहती है कि हमारे देश में स्वास्त सिख्चा और पिसिख्चन फिरी होना चाहिए बिलकुर और आप मानिये हकीकत कि मैं यह बोल आदत नहीं पड़ेगी फिरीका किसी को खाने की आदत नहीं रहेगी अपने बाद वो अपना रोजयार और खाने पीने की विवस्ता कर लिए लेकिन अगर सरकार ने काम कर दिया तो आप खुछ सोचिए कि एक सरकार करेगी आप पड़े लिखे हो जाएंगे और उसके आप देखते हैं कि वहां आप जन्ता खुछ साल है ठीक अब कुरोना एक ऐसी महामारी आप कुरोना से मत जोड़िये अर्वन के जीवाल को कि अर्वन के जीवाल की फैलियर है यह सब की फैलियर है किसी की ने फैलियर आप मुंबई को देख सकते हैं दिल्ली को देख सकते ह इसलिए जानदर टेस्ट हो रहे हैं इसलिए जानदर केस आ रहे हैं परना आप उत्तर पिदेश मंद्यपदेश राजिस्थान कहीं भी ले दिए सब जगए कम किस आप एक बास समझे कि आप सरीर के जिब तक अल्टा साउंड या चेक ना करवाएं तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि आपके अंदर क्या वीमारी तो यही हाल दिल्ली में अधिक टेस्ट हो रहे हैं अधिक केस आ रहे हैं अमेरिका में अधिक टेस्ट हो रहे हैं अमेरिका में अधिक टेस्ट केस आ रहे हैं उत्तर पदेश राजिस्थान इन छेत्रों में कम टेस्ट किये जा रहे ह इसलिए कम मरी जाने हैं ठीक है चलिए अपने ख्यार रखिए अपने परिवार कर साथ में ख्यार रखिए